हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? मैं उम्मीद करता हूं कम से कम अब तो आप अच्छा महसूस कर रहे होंगे, क्योंकि Bitcoin एक लाख डॉलर को छूने के करीब है और यहां पे ऑल्ट कॉइन मार्केट भी अच्छा करते दिख रही है। लेकिन आने वाला हफ्ता और इंटरेस्टिंग हो सकता है। एक दो बड़ी इंफॉर्मेशन है जो आपको पता होनी चाहिए और ऐसा लगता है कि यहाँ पर Bitcoin आने वाले हफ्ते के अंदर एक लाख डॉलर को पार करता दिख सकता है। वो क्यों, इस बारे में समझाने की कोशिश करेंगे और शॉर्ट टर्म में क्या लगता है Bitcoin का वो भी समझाने की कोशिश करेंगे। और यहाँ पे आज हम बात करेंगे एक नए प्रोजेक्ट के बारे में जिसका नाम है VANAR CHAIN। और यहाँ पर क्या है, एआई हो, आरडब्ल्यू हो, एंटरटेनमेंट हो, gaming हो, बहुत कुछ ये अपने प्रोजेक्ट के साथ में कर रहे हैं। और क्या इसका कॉइन है, क्या इसकी डिटेल है, डिटेल के अंदर बात करेंगे इस video के अंदर। तो दोस्तों बने रहिए हमारे साथ में। अगर चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, video को शेयर और लाइक कर दिया करो और यहाँ पे हमारे ट्विटर Telegram को फॉलो कर लीजिएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका भी हमने लिंक दे दिया है। लेकिन सबसे पहले यहाँ पे हम Bitcoin की बात करते हैं और जैसे कि हमने आपके साथ में एक चीट शीट दी हुई है कि जब भी ऐसा होता है तो कुछ ना कुछ हमें एक मोमेंटम पकड़ते दिखता है Bitcoin या पूरी की पूरी cryptocurrency market. और वो है कि जब भी usdt mint होते हैं, कल रात एक बिलियन नहीं दो बिलियन usdt mint हुए हैं और आप देखो ऑल्ट कॉइन्स तो यहाँ फटते दिख रहे हैं। ऐसा लग रहा है नए हफ्ते की तैयारी हो रही है और यहाँ पर आने वाले दिनों के अंदर एक लाख डॉलर को Bitcoin पार करता दिख सकता है। और जब भी usdt mint होते हैं उससे कहीं ना कहीं ऑल्ट कॉइन्स भी हमें बढ़ते दिखते हैं। और ये बात मत भूलिएगा, माइक्रो स्ट्रेटेजी ने तीन बिलियन डॉलर और रेस किए हैं जिनसे वो और Bitcoin खरीद सकें। तो आने वाले हफ्ते में ये भी न्यूज़ आती दिख सकती है। तो ये दो बड़ी न्यूज़ है जिसकी वजह से ऐसा लगता है कि एक लाख डॉलर को Bitcoin पुश करता दिख सकता है। लेकिन अगर मैं टेक्निकली अगर बात करता हूं तो यहाँ पर जैसे कि हमें पता है एक लाख डॉलर एक साइकोलॉजिकल रेजिस्टेंस है, 99,800 डॉलर के करीब आ गया था, एक लाख डॉलर को छू नहीं पाया। लेकिन अगर इसके पार गया तो एक लाख से एक लाख दो हज़ार, जहाँ पे फिबोनाची की रेशियो की बात करते हैं, पैराबॉलिक कर्व की, उसकी रेजिस्टेंस की बात करते हैं, वो वहाँ मिलता है। लेकिन उसके पार गया तो कप एंड हैंडल के हिसाब से भी एक लाख दस हज़ार का टारगेट शॉर्ट टर्म में देखने को मिल सकता है, अगर ये एक लाख डॉलर को पार करके उसके ऊपर क्लोज करने में कामयाब होता है। लेकिन अगर नहीं आता है, थोड़ी सी मार्केट के अंदर करेक्शन देखने को मिलती है, तो वही आपको है नब्बे हज़ार डॉलर के आसपास इसको एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट मिल रही है, नब्बे से ninety three, ninety four thousand dollars का जो जोन है, और अच्छी सपोर्ट eighty three to eighty five thousand dollars की वहाँ मिलती है। तो आने वाले टाइम के अंदर Bitcoin कैसा कर सकता है वो एक आइडिया आपको लग ही जाएगा। लेकिन जो इन्फॉर्मेशन न्यूज़ निकल के आ रही है, जो सिनारियो बन रहा है, जो माहौल बन रहा है, Bitcoin यहाँ आपको अच्छा करता दिख सकता है।
और Bitcoin अच्छा करेगा और ऑल्ट कॉइन्स जिस हिसाब से मोमेंटम आ रही है, और हम बात करते हैं Bitcoin की डोमिनेंस की, वो भी अच्छी करती दिख रही है। और आप देखोगे वो गिरती दिख रही है कि Bitcoin की डोमिनेंस का गिरना, यानी कि जो भी हमारे पोर्टफोलियो के अंदर कॉइन्स हैं वो बढ़ते दिखेंगे, हमारा पोर्टफोलियो यहाँ पे बढ़ता दिख रहा है और इस टाइम पे हर कोई खुश है। इसलिए कहते हैं सब्र रखो, आपके कॉइन का नंबर आएगा। लेकिन आज का जो प्रोजेक्ट है जिसके बारे में बात करना चाहता हूँ वो भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है, क्योंकि अगर हम बात करते हैं, कई बार हम देखते हैं कि ट्रांजैक्शन करने में बहुत ज़्यादा एक्सपेंस लग जाता है, तो इसके अंदर इन्होंने ट्रांजैक्शन फ़ीस को फिक्स किया हुआ है। यहाँ पे टॉप जितने भी बड़े-बड़े Exchanges हैं वहाँ पे ये लिस्ट है, क्या बाइनेंस हो गया, क्या आपका कॉइन बेस हो गया। और अगर हम बात करते हैं आर डब्ल्यू ए का नैरेटिव बनता दिख रहा है इस बुल रन के अंदर, ए आई का नैरेटिव बनता दिख रहा है, तो हो सकता है ये प्रोजेक्ट आपको, क्योंकि लेयर वन है और लेयर वन का ट्रेंड चल रहा है, तो हो सकता है ये प्रोजेक्ट आपको अच्छा करता दिखे। और यहाँ पे उसके बारे में थोड़ा और डिटेल में इस प्रोजेक्ट के बारे में समझाता हूँ। एक स्पॉन्सर्ड video है, लेकिन इस प्रोजेक्ट के अंदर लगता है पोटेंशियल है। लेकिन ध्यान रखिएगा, जो भी करो अपनी रिसर्च करके करिएगा, क्योंकि हम कोई फाइनेंशियल एडवाइज़र नहीं है। और इन्वेस्टमेंट उतनी कीजिए कि मान लो जो हम कह रहे हैं ना भी हो और ज़ीरो हो जाए तो भी आपकी सेहत पे असर ना पड़े। और जब भी कोई नए प्रोजेक्ट इनोवेशन के लिए आते हैं तो आपने पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाई करना है और अपने पोर्टफोलियो का एक दो परसेंट ज़्यादा रिस्क नहीं लेना चाहिए किसी भी कॉइन के अंदर। तो यहाँ पर और ज़्यादा डिटेल में इस प्रोजेक्ट के बारे में बात करते हैं और इसके कॉइन के बारे में बात करते हैं और चलते हैं स्क्रीन के ऊपर।
तो दोस्तों अब बात करते हैं वैनर, वानर जो आप इसको बोलना चाहें, और इसकी blockchain का नाम है vanar chain, और ये जो है लेयर वन blockchain है। इंटरेस्टिंग बात क्या है, अगर हम बात करते हैं AI powered platform revolutionise करने की कोशिश कर रहे हैं, और यहाँ पर ये जो है रियल वर्ल्ड एसेट टोकनाइजेशन करना चाहते हैं entertainment एंड gaming के अंदर। और वेब थ्री जिस हिसाब से वेब टू के बाद में वेब थ्री का हर कोई जिक्र कर रहा है, तो ऐसा लगता है इन फ्यूचर यहाँ पे इस प्रोजेक्ट के अंदर आपको बहुत कुछ देखने को मिल सकता है। अगर यहाँ पे जो सबसे इंटरेस्टिंग बात अगर मैं बताऊँ आपको, तो जो भी ट्रांजैक्शन हम यूजुअली करते हैं, क्या है हम Bitcoin में करें, एथेरियम में करें या दूसरे प्रोजेक्ट में, तो हमें पता है वो जो उसकी गैस फीस है वो फिक्स नहीं रहती है। लेकिन इन्होंने सबसे इंटरेस्टिंग क्या किया है कि यहाँ पर उसकी गैस फीस फिक्स रखी हुई है, ताकि जो भी कुछ भी हो सिचुएशन, आपकी ट्रांजैक्शन फ़ीस आपको पता है मुझे इतनी ही देनी है। कई बार हज़ारों में चले जाती है Bitcoin की blockchain के ऊपर या इथेरियम के अंदर भी। और यहाँ पे ये जो है one of the fastest growing ecosystem बनने, बनता दिख रहा है वेब थ्री के अंदर। अगर देखते हैं ट्रांजैक्शंस भी इसके ऊपर काफ़ी हो चुकी है। फिक्स्ड लो फी है, स्केले, स्केलेबल की बात करते हैं वो भी यहाँ दिखता है, फास्ट भी है और एनर्जी एफिशिएंट भी यहाँ पे लगता है। अब यहाँ पर इंटरेस्टिंग बात और क्या है आपको जो समझने की है, इनकी पार्टनरशिप को देखते हो, एनवीडिया के साथ में बात करते हैं या गूगल क्लाउड के साथ में, बाइनेंस के साथ में, बड़े-बड़े नाम हैं जिनके साथ इन्होंने पार्टनरशिप की हुई है। और यहाँ पर इंटरेस्टिंग बात क्या है, जितने भी बड़े-बड़े Exchanges हैं उसके ऊपर ये लिस्टेड है। क्या है बाइनेंस की बात करते हैं, क्या है हम बात करते हैं कॉइनबेस की, बायबिट की, बिटगेट की, ये सब पे आपको अवेलेबल मिल जाता है। बाकी इंटरेस्टिंग बात क्या है इस प्रोजेक्ट के बारे में कि यहाँ पे लगातार इसकी टीम एक्टिव है और यहाँ पर नई-नई पार्टनरशिप निकल के आ रही हैं। और जिस हिसाब से इनकी पार्टनरशिप निकल के आ रही है तो इससे पता चलता है कि हाँ, टीम कुछ करने की कोशिश कर रही है, एफर्ट्स डाल रही है। तो हो सकता है आने वाले टाइम के अंदर ये प्रोजेक्ट आपको अच्छा करता दिखे या इसका टोकन आपको अच्छा करता दिखे। बाकी और ज़्यादा डिटेल के लिए आप इनकी वेबसाइट को जाके देख सकते हो, इनके वाइट पेपर को पढ़ सकते हो, इनकी टीम के बारे में और ज़्यादा जान सकते हो। लेकिन अगर हम इसके टोकन की बात करते हैं, इसके टोकन का नाम है vanry और इसका प्राइस 0.1251 चल रहा है। जब इसका प्राइस लगभग 0.1 के आसपास था तो हमने इसको यहाँ पे अपने जो है ट्विटर Telegram पे शेयर किया था और उम्मीद करता हूँ तब आपने इसके ऊपर कुछ करने की कोशिश की होगी। दो दिन पुरानी ये बात है और उसके बाद ऑलरेडी 15-20% ये बढ़ चुका है। इसके प्राइस के अंदर हम आगे और बात करेंगे, लेकिन अगर हम बात करते हैं इसके मार्केट कैप की तो इतनी बड़ी मार्केट कैप नहीं है, लगभग 300 के आसपास इसकी रैंक है। और अगर यहाँ से मान लो अगर मार्केट कैप एक बिलियन तक भी जाती है तो दुगना तिगना चार गुना ये इसका इसका कॉइन होता दिख सकता है। लेकिन ये कोई फाइनेंशियल एडवाइजर एडवाइस मत समझिएगा, कई बार ये सारी चीज़ें होती हैं, कई बार नहीं होती हैं। और अगर देखते हैं इन्होंने रीब्रांडिंग की है, वर्चुआ से ये रीब्रांड हुआ है वानर के अंदर, लेकिन जितने भी बड़े-बड़े Exchanges हैं इस पे लिस्टेड ये कॉइन है, तो इस पे नज़र ज़रूर बना के आप रख सकते हो। और अगर हम देखते हैं कि टोटल अगर वॉल्यूम भी जो देखते हैं तो इसके ऊपर अच्छा खासा 50 मिलियन के आसपास का वॉल्यूम ये डेली के जनरेट कर रहे हैं। अगर यहाँ पर <clears throat> इसके प्राइस की बात करते हैं तो इंटरेस्टिंग बात क्या है, ये 200 डे मूविंग एवरेज जो है <clears throat> इसको ये ब्रेकआउट करता दिख रहा है। अगर इसको ये ब्रेकआउट करने में कामयाब हुआ, क्योंकि अगर आप ऑलरेडी देखो 0.085 से ऑलरेडी 0.12 यानी कि 40-50% ये ऑलरेडी बढ़ चुका है। अगर आप एंट्री के लिए देख रहे हो तो एक एंट्री लगभग 0 पॉइंट इस, क्योंकि एक सपोर्ट है, अगर यहाँ मिलती है तो आप यहाँ देख सकते हो, लेकिन अगर एक परफेक्ट एंट्री देख रहे हो तो वो जो है 0.1 डॉलर के आसपास ही आती है, यानी कि 10 सेंट्स के आसपास ही आती है।
अगर ये यहाँ सपोर्ट मिली तो हो सकता है ये पंप करके 0.14 से लेके 19 0.2 डॉलर यानी कि 20 सेंट्स तक आपको जाता दिखे। 40 50 100 परसेंट का पोटेंशियल रखता है। लेकिन अगर ये यहाँ मेंटेन नहीं कर पाया, अगर आपको अच्छी एंट्री के लिए देख रहे हो तो 0.09 यानी कि 9 टू 10 सेंट्स के आसपास आए तो आप इस पर यहाँ पे एंट्री बनाने की सोच सकते हो। बाकी दोस्तों अगर हम प्रोजेक्ट को देखते हैं, इनकी टीम को देखते हैं, ओवरऑल इनके जो ये यूज़ केस निकल के आ रहा है उसको देखते हैं, तो ऐसा लगता है ये प्रोजेक्ट और इसका कॉइन आने वाले टाइम के अंदर अच्छा करता दिख सकता है। और ज़्यादा डिटेल के लिए आप इनकी वेबसाइट को जो है देख जो जाके देख सकते हो, नीचे डिस्क्रिप्शन में हमने उसका लिंक दे दिया है। इसके ट्विटर Telegram को आप फॉलो कर सकते हो अगर अगर आपने नहीं किया है, ताकि जो भी ये कर रहे हैं, क्या एक्टिविटी कर रहे हैं, आप अप टू डेट रहें। ताकि प्रोजेक्ट देखो, जितना ज़्यादा उनके प्रोजेक्ट के बारे में एक्सप्लोर करोगे या किसी भी प्रोजेक्ट के बारे में एक्सप्लोर करोगे, उतना ज़्यादा आपको यहाँ पे उसके बारे में पता चलेगा।
तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ हर बार की तरह आपको हमारा कंटेंट अच्छा लगा होगा। usdt mint हुए हैं तो उम्मीद है कि यहाँ पर आने वाले टाइम के अंदर ऑल्ट कॉइन और बढ़ते दिख सकते हैं और मार्केट bitcoin एक लाख डॉलर को छूता दिख सकता है, उसके पार जाता दिख सकता है। और ये जो प्रोजेक्ट के बारे में बताया है उस उम्मीद करता हूँ उसका इसके बारे में भी आपको समझ में आया होगा। बाकी अपनी रिसर्च खुद पूरी अच्छे से कीजिएगा, उसके बाद डिसाइड कीजिएगा आपको यहाँ क्या करना है, लेकिन प्रोजेक्ट के अंदर पोटेंशियल लगता है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ हर बार की तरह आपको हमारा कंटेंट अच्छा लगा होगा। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ट्विटर Telegram को हमारे फॉलो कर लीजिए, नीचे डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है उसी से कीजिएगा। बहुत सारे स्कैमर हमारे नाम से स्कैम करने की कोशिश कर रहे हैं, उससे भी आप बच पाओगे। अभी के लिए विदा लेता हूँ। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, कमाते रहिए। आपका दोस्त पंकज। थैंक यू, नमस्कार, धन्यवाद।